क्वेश्चन नंबर वन है, मीर बख्शी विभागाध्यक्ष था। तो मीर बख्शी जो है विभागाध्यक्ष था किसका? तो ये था सेना का। अब देखिए ये जो है मीर बख्शी क्या होता था, ये मुगल शासन व्यवस्था में मीर बख्शी एक विभागाध्यक्ष होता था और ये किसका प्रमुख होता था? सेना का, सेना विभाग का प्रमुख होता था। इसका प्रमुख कार्य था सैनिकों की भर्ती करवाना, उनका हुलिया रखा जाना, घोड़ों और हाथियों को दागा जाना, सैनिकों के शस्त्रों एवं वस्त्रों, घोड़ों, शिक्षा और रसद आदि की देखभाल करना इसका प्रमुख कार्य था मीर बख्शी का। क्वेश्चन नंबर दो है। क्वेश्चन नंबर दो शुरू करने से पहले आपको बता दें, अगर आप लोगों को इस वीडियो का पीडीएफ चाहिए तो पीडीएफ का लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दिया हूँ, वहाँ से जाकर इसे आप डाउनलोड कर सकते हैं। हाँ, क्वेश्चन नंबर दो है, आईने दहसाला के संबंध में निम्न में से कौन सा कथन सही नहीं है? तो इसमें आंसर होगा डी, उसका उद्देश्य सरकारी खजाने की वृद्धि करना, ये उसका उद्देश्य या कथन सही नहीं है आईने दहसाला का। इसके अलावा बटाई पर आधारित है, ये सही है। वह भूमि के वर्गीकरण पर आधारित है, ये भी सही है। वह भूमि की पैमाइश पर आधारित है, ये भी सही है। ये इसमें संबंधित नहीं है। आंसर होगा डी इसका। क्वेश्चन नंबर तीन है, निम्नलिखित में से कौन सा मुगल गुप्तचर सेवा से संबंधित नहीं था? तो वो था कोतवाल। क्वेश्चन नंबर चार है, अकाल के दौरान किसने दक्षिण में भू राजस्व का एक बटा ग्यारह भाग माफ कर दिया था? तो अकाल पड़ा था, ये था सोलह सौ तीस और इकतीस ईस्वी में दक्षिण भारत में, जिसमें गुजरात था, और वहाँ पर भूख से कई लोगों, हजारों लोगों की व्यक्तियों की मृत्यु हो गई थी। तो उसी के परिप्रेक्ष्य में शाहजहां ने, आंसर हो गया बी, शाहजहां ने जो है भू राजस्व का एक बटा ग्यारह भाग माफ कर दिया था। क्वेश्चन नंबर पाँच है, पशु एवं पक्षी रूपांकन के लिए विख्यात चित्रकार था, तो वो था उस्ताद मंसूर। ये जहांगीर के शासनकाल से संबंधित था उस्ताद मंसूर, जो पशु और पक्षियों का दुर्लभ चित्र बनाया करता था। क्वेश्चन नंबर छः है, रज्मनामा फारसी में अनुवाद था, तो रज्मनामा फारसी में अनुवाद था किसका? तो आंसर हो जाएगा सी, महाभारत का। क्वेश्चन नंबर सात है, किस मुगल शासक ने राज्य के कार्यों को आग, हवा, पानी तथा मिट्टी इन चार भागों में विभाजित किया था? तो वो था अकबर। क्वेश्चन नंबर आठ है, निम्नलिखित में से कौन सूफी धारणाएं या क्रियाएं हैं? तो वहदत उल वजूद यानी सर्वेश्वरवाद ये है, समाया संगीत ये भी है, चिल्ला लगातार चालीस दिनों तक साधना ये भी है, हब्स ए दम यानी इसको प्राणायाम कहते हैं ये भी है। यानी आंसर इसमें हो जाएगा डी, सभी चारों सही है जो सूफी धारणाएं से संबंधित है। क्वेश्चन नंबर नौ है, चिश्ती संतों के विषय में क्या सत्य नहीं है? तो चिश्ती संतों के विषय में क्या सत्य नहीं है? तो वो है अपने परिवार के सदस्यों के कल्याण का चिंतन, ये सही नहीं है। क्वेश्चन नंबर दस है, गुरु नानक ने किसके शासनकाल में सिख मत की स्थापना की थी? तो ये की थी सिकंदर लोदी के शासनकाल में।
क्वेश्चन नंबर ग्यारह है, महाराष्ट्र में वारकरी संप्रदाय की स्थापना किसने की? तो महाराष्ट्र में वारकरी संप्रदाय की स्थापना किसने की थी? तो वो थे तुकाराम। क्वेश्चन नंबर बारह है, निम्न में से कौन शैव आंदोलन से संबंधित थे? तो कौन जो है शैव आंदोलन से संबंधित थे? तो देखिए दादू दयाल ये नहीं थे, लिंगायत आंदोलन ये था, नाग योगी ये भी था, नाथ योगी ये भी था, लल्ला देव ये भी था। इसका आंसर हो जाएगा बी, यानी दो तीन चार इसमें सही होगा जो शैव आंदोलन से संबंधित थे। क्वेश्चन नंबर तेरह है, स्वयं को लीन करने का सिद्धांत संबंधित है। तो ये संबंधित है किससे? सगुण भक्तों में। आंसर होगा ए, सगुण भक्तों में। क्वेश्चन नंबर चौदह है, विजयनगर साम्राज्य के व्यापार एवं उद्योग के बारे में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही नहीं है? पहला दिया है आयात घोड़े मोती हाथी तांबा पारा सिल्क एवं मलमल, ये गलत है। दूसरा इसमें है पंचायत एवं ग्राम समुदाय, ये भी गलत है। तीसरा है निर्यात कपड़ा चावल लोहा सोरा शक्कर मसाले, ये सही है। चौथा है व्यापारिक संबंध मालया वर्मा चीन अरब ईरान दक्षिणी अफ्रीका अबिसिनिया पुर्तगाल, ये भी सही है। यानी दो एक और दो इसमें सही नहीं है, सही नहीं पूछा है तो इसका आंसर होगा डी, एक और दो इसमें सही नहीं है। क्वेश्चन नंबर पंद्रह है, तालीकोटा का युद्ध हुआ था। तो तालीकोटा का युद्ध हुआ था, कब हुआ था? ये पंद्रह सौ पैंसठ ईस्वी में हुआ था। पच्चीस जनवरी अगर डेट पूछता है तो ये जो है पच्चीस जनवरी है। पच्चीस जनवरी पंद्रह सौ पैंसठ को तालीकोटा का युद्ध हुआ था। और इसका एक और नाम से जाना जाता है इस युद्ध को, उसका नाम है रक्षसी तगड़ी। तगड़ी यानी तालीकोटा का एक और नाम था जिसका नाम था रस्सी तगड़ी। तो कभी-कभी एग्जाम्स में ये भी पूछ देता है कि रस्सी तगड़ी का युद्ध कब हुआ था, तो आपको दोनों याद करना पड़ेगा। पंद्रह सौ पैंसठ में अगर डेट पूछता है तो पच्चीस जनवरी पंद्रह सौ पैंसठ ईस्वी को। क्वेश्चन नंबर सोलह है, विजयनगर साम्राज्य के संदर्भ में नायकों के बारे में निम्न में से कौन सा कथन सही है? तो इसमें कौन सा सही है विजयनगर साम्राज्य के नायकों के बारे में? तो नायक क्या थे एक प्रकार के, वे सामंत थे। क्वेश्चन नंबर सत्रह है, विजयनगर के वीर नरसिंह के संबंध में कौन सा कथन सही नहीं है? तो इसमें सही नहीं होगा, आंसर होगा बी, उसने बीस वर्ष तक शासन किया, ये सही नहीं है। तो अगर देखा जाए तो वीर नरसिंह का कार्यकाल था पंद्रह सौ पाँच से पंद्रह सौ नौ ईस्वी तक, यानी केवल चार वर्ष तक शासन किया, यहाँ पर बीस वर्ष दिया, ये गलत है, यानी आंसर बी होगा। क्वेश्चन नंबर अठारह है, ईरानी राजदूत जिसने विजयनगर साम्राज्य का भ्रमण किया, तो वे था अब्दुल रज्जाक। क्वेश्चन नंबर उन्नीस है, दीवाने इंसा संबंधित था, तो दीवाना इंसा किससे संबंधित था? तो आंसर होगा डी, पत्राचार से।
क्वेश्चन नंबर बीस है, वह सुल्तान जिसने तैमूर और शाहरुख का नाम अपने सिक्कों पर अंकित करवाया, तो वह था खिज्र खां। क्वेश्चन नंबर इक्कीस है, निम्न व्यक्तियों पर विचार कीजिए। कथन दिया है, अलाउद्दीन खिलजी ने मूल्य नियंत्रण व्यवस्था लागू की, कारण है इस व्यवस्था का उद्देश्य हिंदुस्तान के लोगों को लाभान्वित करना था। देखिए ए सही है, आर इसमें गलत है, हिंदुस्तान के लोगों को लाभान्वित नहीं करना चाहता था। अलाउद्दीन खिलजी का मूल्य नियंत्रण व्यवस्था का मुख्य उद्देश्य था इसका जो है बहुत अधिक सेना रखना और एक विश्व विजेता बनना, इसलिए मूल्य नियंत्रण लागू ताकि सैनिकों को खर्च कम आएगा, जब खर्च कम आएगा तो अधिक, अधिक सेना रखेंगे और पूरे विश्व पर हम जो है विजेता बन सकते हैं। तो इसमें ए सही है, आर गलत है, तो इसका आंसर हो जाएगा डी। क्वेश्चन नंबर बाईस है, निम्न में से कौन अधिकारी अलाउद्दीन खिलजी के बाजार नियंत्रण से संबंधित नहीं था? तो वो था दरोगा ए मंडी, ये संबंधित नहीं था। इसके अलावा वरीद मंडी, सहना मंडी, दीवान रियासत, ये सब अलाउद्दीन खिलजी के बाजार नियंत्रण से संबंधित थे। क्वेश्चन नंबर तेईस है, जवाबित शब्द का अर्थ था। जवाबित शब्द का क्या अर्थ होता है? तो इसका अर्थ होता है राजकीय कानून। क्वेश्चन नंबर चौबीस है, दिल्ली का कौन सा सुल्तान था जिसने भूमि की माप व्यवस्था वापस ली और गल्ला बटाई व्यवस्था अपनाई? तो वह था सुल्तान गयासुद्दीन तुगलक। क्वेश्चन नंबर पच्चीस है, साहिबे दीवाने बंदगान संबंधित था। तो साहिबे दीवाने बंदगान किससे संबंधित था? तो वो था दासों से। फिरोज शाह तुगलक ने बनवाया था ये एक विभाग जिसका नाम था साहिबे दीवाने बंदगान, दासों से संबंधित है। यहाँ पर दास को रखा जाता था इस विभाग में। क्वेश्चन नंबर छब्बीस है, इक्ता का अर्थ था एक भूभाग जो, जो तो इसका आंसर होगा बी, जो सैनिक सेवा के बदले में दिया जाता था। क्वेश्चन नंबर सत्ताईस है, अल बरूनी ने भारत की यात्रा की। तो अल बरूनी ने भारत में यात्रा कब की थी? तो वो की थी ग्यारहवीं शताब्दी ईस्वी में। क्वेश्चन नंबर अट्ठाईस है, पूर्व मध्यकालीन भारत के सामाजिक ढांचे में एक नवीन वर्ग की संरचना हुई। तो नवीन वर्ग की संरचना वो कौन थे? तो वो थे कायस्थों की। आंसर होगा सी, कायस्थों की। क्वेश्चन नंबर उनतीस है, विक्रमशिला विश्वविद्यालय की स्थापना किसने की? तो विक्रमशिला विश्वविद्यालय की स्थापना की थी धर्मपाल ने, यानी पाल नरेश राजा थे धर्मपाल ने। और यह बिहार प्रांत के जो है भागलपुर से चौबीस मील पूर्व में है ये पत्थरघाट नामक पहाड़ी पर बताया गया ये विक्रमशिला विश्वविद्यालय। क्वेश्चन नंबर तीस है, त्रिकोणीय संघर्ष में किसने भाग नहीं लिया था? तो त्रिकोणीय संघर्ष में चालुक्य ने भाग नहीं लिया था। इसके अलावा पाल, प्रतिहार, राष्ट्रकूट ये सब तीनों भाग लेते, जिसको त्रिकोणीय संघर्ष कहा जाता है। कन्नौज के लिए युद्ध करते थे ये। क्वेश्चन नंबर इकतीस है, गैंगे कोड चोल की उपाधि धारण करने वाला शासक था। तो वो शासक का नाम था राजेंद्र प्रथम। क्वेश्चन नंबर बत्तीस है, चोल राज्य की शिक्षा के विषय में निम्नलिखित में से कौन सा कथन असत्य है? तो कौन सा इसमें कथन असत्य है? तो इसका आंसर होगा डी, राज्य द्वारा संचालित संस्थाओं में शिक्षा दी जाती थी, ये असत्य है। क्वेश्चन नंबर तैंतीस है, वेगी का कौन सा चालुक्य राजकुमार चोल सिंहासन पर आरूढ़ हुआ? तो वो था कुलोतुंग प्रथम। क्वेश्चन नंबर चौंतीस है, चोलों के शासन में उर का अर्थ था, तो उर का अर्थ था, तो इसका आंसर होगा डी, ग्राम साधारण सभा। क्वेश्चन नंबर पैंतीस है, चोलों की राजधानी थी, तो चोलों की राजधानी कहाँ पर थी? तो आंसर होगा ए, तंजौर में। क्वेश्चन नंबर छत्तीस है, निम्न में से कौन सा कथन 750 ईस्वी के बाद भू राजस्व की दर से संबंध में सही नहीं है? तो ये सही नहीं है, भूमि की गुणवत्ता पर निर्भर ये सही नहीं है। क्वेश्चन नंबर सैंतीस है, गुप्तोत्तरकालीन अभिलेखों में पाए जाने वाले निम्न शब्दों पर विचार कीजिए। ये विचार करना है, भोग, उपरिकर, उदरग, भाग, यानी उक्त संकेत सूची के अनुसार अपना उत्तर चुनिए, इसमें से कौन सा सही हो सकता है। तो इसका आंसर हो जाएगा ए, यानी सभी चारों राजस्व संबंधी शब्द ये सही है। क्वेश्चन नंबर अड़तीस है, स्मृतिकार जिसने पिता के जीवन काल में ही पुत्रों के बीच संपत्ति के विभाजन की अनुमति दी थी, तो वह स्मृतिकार कौन था? तो आंसर होगा सी, जीमूत वाहन। क्वेश्चन नंबर उनतालीस है, गुप्तोत्तरकालीन कर प्रणाली का सबसे अधिक असामान्य लक्षण था, तो सबसे अधिक असामान्य लक्षण कौन था? तो वो था पूजा स्थलों एवं तीर्थ पर कर एवं शुल्क। क्वेश्चन नंबर चालीस है, चोल शासक राजेंद्र प्रथम ने शैलेंद्र साम्राज्य के विरुद्ध नौ सैनिक अभियान चलाया था। तो नौ सैनिक अभियान चलाया था किस लिए? कि भारतीय व्यापारियों के मार्ग की बाधाओं को दूर करने के लिए, ताकि चीन से भारत का व्यापार उन्नत हो सके। क्वेश्चन नंबर इकतालीस है, गुप्तोत्तरकालीन बंगाल में व्यापार होता था, तो गुप्तोत्तरकालीन बंगाल में व्यापार होता था कौड़ियों द्वारा। आंसर होगा एक, कौड़ियों द्वारा। क्वेश्चन नंबर बयालीस है, किसने शूद्रों को कृषक कहा था? तो वो था उवान चवांग। क्वेश्चन नंबर तिरालीस है, मेगास्थनीज के अनुसार भारतीय समाज जातियों में विभाजित था जिसकी संख्या थी, किसकी संख्या थी? तो आंसर हो जाएगा बी, सात। क्वेश्चन नंबर चौवालीस है, त्रिऋण सिद्धांत के अंतर्गत निम्न में से कौन सा नहीं आता है? तो वह है मातृ ऋण। क्वेश्चन नंबर पैंतालीस है, प्राचीन भारत में महिला अध्यापिका को कहते थे, तो प्राचीन भारत में महिला अध्यापिका को क्या कहते थे? तो आंसर हो जाएगा बी, उपाध्याया।
क्वेश्चन नंबर छियालीस है, भारत में द्वितीय नगरीकरण का प्रारंभ माना जा सकता है। तो भारत में द्वितीय नगरीकरण का प्रारंभ माना जा सकता है 600 ईसा पूर्व में। क्वेश्चन नंबर सैंतालीस है, कर्षापण के सिक्के जारी किए जाते थे। तो कर्षापण के सिक्के जारी किए जाते थे तांबा में, रजत में, स्वर्ण में। तो यानी दो तीन चार इसमें सही होगा, तो आंसर हो जाएगा बी। क्वेश्चन नंबर अड़तालीस है, गुप्तकालीन मुद्राओं पर अंकित श्रेष्ठी कुलिक निगम से तात्पर्य है। तीसरे तात्पर्य क्या है? इसका आंसर होगा बी, साहूकारों एवं शिल्पियों का निगम। क्वेश्चन नंबर उनचास है, Periplus of the Erythraean Sea पुस्तक के लेखक हैं। तो कौन है इसके पुस्तक के लेखक? इसका आंसर हो जाएगा उपरोक्त में से कोई नहीं, अज्ञात है ये। क्वेश्चन नंबर पचास है, अधोलिखित प्रकार की मुद्राओं में से कुषाणों ने किसका प्रचलन नहीं किया था? तो किसका प्रचलन नहीं किया था? तो वो था रजत मुद्रा का। तो ये थे क्वेश्चन आज के लिए। तो उम्मीद करता हूँ कि वीडियो आपको पसंद आया होगा। पसंद आए तो इसको लाइक करें, अपने दोस्तों के यहाँ अधिक से अधिक शेयर करें। धन्यवाद दोस्तों। जय हिंद, वंदे मातरम।